जैसाइराम नमस्कार मैं ब्रिजमों सूरी स्वागत कर रहा हूँ आपका आपके इस चैनल में मैं ब्रिजमों सूरी मोटिवेशनल स्पीकर, साइगरंथ राइटर, रेड़ बुक एक्सपर्ट आज आपके लिए लेकर हाजिर हूँ एक नया विशे आज हम इस विशे पर चर्चा करेंगे आप जानते हैं कि हम लगातार नए नए विशे आपके लिए लेकर हाजिर रहते हैं तो आएए आज का विशे शुरू करते हैं एक चित्र में आपको संपूरन रमायन के दर्शन करवाय जा रहे हैं यदि आप दिपावली से पहले लगातार इस चित्र के विदिवत दर्शन करते रहें दूप अगरबती करते रहें तो आपको विशेश परकार की शक्तियां मिल सकती हैं आप इस चेतर को ध्यान से देखें, इसमें संपूर्ण रमायन का सार है, यदि आप दिपावली के दिन इस चेतर के लक्षमी पूजन दुरान धर्शन करते हैं, तो आपको प्रमात्मा की विशेश वाइब्रेशन मिल सकती है, विशेश शक्तियां मिल सकती है, विशेश आपको हो सकता है, आपको चाहिए कि इस चेतर के दर्शन वितिवत करते रहें, इस चेतर के दर्शन करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जब आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करते हैं, तो बहुत सारे लोग इसको देखते हैं, तो उसका लाब भ आप चेतर में देखिए किस परकार बगवान राम के जनम से लेकर उनके बनवास वापिस आना फिर सिंगासन पर बैठना माल सीता की अगनी प्रिक्षा देना सब इसमें आपको नजर आएगा हनुमान जी का जाना सब कुछ इस जितर में आपको डिष्टी गोचर होगा रावन की मृत्यू ये संपूर्न रमायन का सार है इस सार को आपको बड़े ही प्रेम से दर्शन करके नमन करना है बहुत ही प्रेम से इस रमायन के संपूर्न सार को आपने दिल में उतारना है विदिवत तरीके से आपन लक्ष्मी पूजन के दुरान पूजा करनी है आपको विशेश लाप प्रापत होगा तो आप देखेंगे कि किस प्रकार आप जिंदगी में आगे बढ़ने लगे हैं और आपको कोई रुकावट नहीं रही है यानि आप जिंदगी में पूरन रूप से तरक्की करेंगे अब मैं यहां इजाज़त चाहूंगा यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो गिर्पै इसे लाइक कर दें क्योंकि लाइक करने से मेरा होंसला बढ़ेगा और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें उनको भी लाब मिले और जब उनको लाब मिलेगा तो आपको उसका पुन्य प्रापत होगा तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप वाटसेप कर सकते हैं यदि आपने जनम पत्री दिखानी है तब भी आप वाटसेप कीजिए जनम पत्री देखने की हमारी फीस होती है आप जानते होंगे कि जनम पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जनम पत्री में बहुत सारे योग होते हैं, योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी, कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परन्तु हमें लाप प्रापत नहीं होता है, हम लगातार ग्रहो के उपाय कर रहे हैं बहुत सरे astrologers के पास होकर आ चुके हैं लेकिन लाब नहीं मिला है कारण क्या है कारण ये होता है कि जनम कुंडली में योग होते हैं जब योग activate ना हो खमजो़ तो गरह काम नहीं करते हैं और जब गरह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाए कितने भी कीजिए आपको लाब नहीं मिलेगा कब तक जब तक कि उस योग को बली नहीं किया जाता है एक्टिवेट नहीं किया जाता तो यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो वटसेप कीजिए सवाल है तब भी वटसेप कीजिए वटसेप का जवाब चार झाल झाल